Hello friends, welcome to our channel Learning Notebook. In today's video, we are going to do English chapter Thieves in Tenali Raman's House. तो फ्रेंड्स आज इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आई हूँ एक बहुत ही इंटरेस्टिंग स्टोरी Tenali रामन की। Tenali रामन राजा कृष्णदेव राय के दरबार में एक बहुत ही स्पेशल एडवाइजर थे। राजा कृष्णदेव राय उनकी बहुत सारी चीज़ों में उनकी एडवाइस लेते थे because Tenali Raman was very wise and intelligent man. तो आइए फ्रेंड्स, आज Tenali रामन की हम ऐसी ही एक इंटरेस्टिंग इंसिडेंट, एक इंटरेस्टिंग स्टोरी पढ़ते हैं। Tenali Raman, many thefts are taking place in our kingdom these days. We are not able to nab the thieves. So look here friends, he is Raja Krishnadev Rai and he is Tenali Raman. तो राजा कृष्णदेव राय Tenali रामन को कहते हैं कि Tenali रामन, हमारे किंगडम में, हमारे राज्य में आजकल बहुत ज़्यादा चोरियां हो रही हैं। थेफ्ट्स यानी चोरियां हो रही हैं और हम उन थीव्स को पकड़ नहीं पा रहे हैं। नैब द थीव्स मतलब उन थीव्स को पकड़ नहीं पा रहे हैं। तो राजा कृष्णदेव राय अपनी प्रॉब्लम बता रहे हैं Tenali रामन को। तो वो क्या कहते हैं? He says, yes your highness, I will soon devise a plan to catch them. तो Tenali रामन कहते हैं कि हाँ महाराज, मैं जल्द ही कोई प्लान बनाता हूँ उन थीव्स को पकड़ने का। अब यहाँ पर नेक्स्ट सीन में फ्रेंड्स हमें दिखा रहे हैं कि Tenali रामन अपने घर पहुंच गए हैं। ये उनकी वाइफ है। अब Tenali रामन को उनकी वाइफ क्या लग रही है? वरिड लग रही है। तो वो पूछते हैं, why do you look worried? तुम वरिड यानी परेशान क्यों लग रही हो? So let's see what she answers. I heard about the stealing spree in our kingdom. उनकी वाइफ कहती हैं कि जो स्टीलिंग स्प्री हमारे किंगडम में हो रही है, मैंने उसके बारे में सुना है और उसको, उसके सोच कर मैं वरिड हूँ। स्प्री का क्या मतलब है फ्रेंड्स? स्प्री मीन्स कि हम कोई भी एक्टिविटी जो शॉर्ट पीरियड ऑफ टाइम में बहुत ज़्यादा होती है उसे हम कहते हैं स्प्री। तो यहाँ पे स्टीलिंग स्प्री का मतलब है कि बहुत ज़्यादा चोरियां हो रही हैं, भाई रोज रोज बहुत ज़्यादा चोरियां हो रही हैं। तो वो Tenali रामन की वाइफ उस बात को जब उन्होंने सुना कि राज्य में भाई इतनी चोरियां हो रही हैं, तो वो चिंतित हो रही थी। She was worried about it. तो what Tenali Raman answered, he says, don't worry, I have packed all our valuables in a box and kept it safely in the well in our garden. It will be safe under the water.
तो Tenali रामन कहते हैं कि तुम चिंता मत करो, हमारे घर में जितने भी वैल्यूबल्स यानी जो भी कीमती सामान था वो मैंने एक बॉक्स में पैक करके हमारे गार्डन में जो कुआँ है, वेल यानी कुआँ, मैंने उसमें रख दिया है वो बॉक्स। और कुएँ में तो यानी कुएँ में क्या होता है फ्रेंड्स, पानी। तो जो वो बॉक्स हैं यानी बॉक्स के अंदर जो वैल्यूबल्स हैं वो बिल्कुल सेफ रहेंगे पानी में, ठीक है। तो ये बात उन्होंने अपनी वाइफ को बोली। और फ्रेंड्स देखो क्या होता है कि जब वो ये बात अपनी वाइफ को बोल रहे हैं तो यहाँ देखिए, यहाँ पे आपको कौन दिखाई दे रहा है, यहाँ पे उनकी कोई बात सुन रहा है, कोई खड़ा है। तो वो कौन है जो उनकी बातें सुन रहा है? आह, now we know where to steal. Oh my God friends, ये बातें Tenali रामन की बातें तो थीव्स ने सुन ली हैं। जो किंगडम में चोरी कर रहे थे थीव्स, उन्होंने ये बातें Tenali रामन की सुन ली हैं। अब क्या होगा? Tenali considers himself very clever. Now we will show him we are no less than him. हा हा हा। अब ये जो थीव्स थे, चोर थे, ये तो बहुत खुश हो गए ये बात जानकर कि भाई हमें तो सीक्रेट पता चल गया Tenali रामन का कि उसने अपना कीमती सामान कहाँ रखा है। तो वो कहते हैं कि Tenali तो अपने आप को बहुत ज्यादा चालाक समझता है, अब हम उसे दिखाएँगे कि हम भी उससे कुछ कम नहीं हैं। अरे भगवान, ये क्या हो गया? थीव्स को तो सारी बातें पता चल गई हैं Tenali रामन की। तो फ्रेंड्स अब देखते हैं आगे क्या होता है। Now thieves they are making plan to take out that box from the well. तो वो क्या कहते हैं, उनमें से एक थीफ कहता है this well is very deep, भाई ये तो बहुत गहरा कुआँ है। तो दूसरा चोर कहता है first we will have to drain out all the water from the well, only then we will be able to take out the box easily. तो फ्रेंड्स जिस कुएँ की बात कर रहे थे Tenali रामन की, हमारे जो भाई गार्डन में जो कुआँ है, तो ये चोर वहाँ पर आ गए हैं और वो देखकर सोच रहे हैं कि यार ये तो बहुत ही गहरा कुआँ है, तो अब हम क्या करें। तो उनमें से एक, एक जो थीफ है वो सजेस्ट करता है कि हम इस कुएँ का पहले सारा पानी बाहर निकाल लेते हैं। ड्रेन आउट मतलब कि सारा पानी बाहर निकाल लेते हैं, फिर आसानी से हम जो वो बॉक्स होगा वो हमें दिख जाएगा और हम उसे भी बाहर निकाल लेंगे। तो ये प्लान फ्रेंड्स उन्होंने बनाया। The thieves started to do so. It took them the whole night to empty the wall, uh, well. क्योंकि फ्रेंड्स जो ये कुआँ होता है ये बहुत गहरा होता है, अगर ये ऐसे उसमें से बॉक्स निकालने जाएँगे तो ये सरवाइव नहीं कर सकते। तो इनको ये बात पता थी भाई इतने गहरे कुएँ में तो हम उतर ही नहीं सकते, तो इसलिए ऐसा उन्होंने एक, अ, तरीका सोचा उस बॉक्स को बाहर निकालने का। तो इसके लिए अब क्या करते हैं वो, the thieves started to do so, उन्होंने पानी निकालना शुरू करा। It took them the whole night to empty the well, पूरी रात लग गई उनको कुएँ को खाली करने में। वो पानी निकालते रहे, पानी बाहर इधर गार्डन में फेंकते रहे।
In the dawn Tenali came near the well. अब सुबह हुई फ्रेंड्स, डॉन मतलब जो अर्ली मॉर्निंग, तो अर्ली मॉर्निंग में Tenali रामन उस कुएं के पास आए। Thank you brothers for watering my garden. Tenali Raman आए और उन्होंने थीव्स को कहा, भाइयों बहुत बहुत शुक्रिया, तुमने मेरे गार्डन में पानी डाल दिया। तो फ्रेंड्स देखिए क्या हुआ है इस सीन में, क्या आपको कुछ समझ में आ रहा है? ये देखिए, Tenali रामन ने उन चोरों को पकड़वा दिया है। ये सोल्जर्स आए हैं उन चोरों को पकड़ने के लिए। वाओ, let's see Tenali ने ये कैसे किया। तो Tenali रामन की वाइफ उनसे पूछती हैं, how did you do all this, तुमने ये सब कैसे किया? तो Tenali रामन कहते हैं, I saw those thieves were listening to our conversation, that is why I told you that the valuable items were kept in the well. Tenali कहते हैं कि मैंने देख लिया था कि जो वो चोर हैं वो हमारी बातें सुन रहे हैं। कॉन्वर्सेशन मतलब कि जो Tenali रामन और उनकी वाइफ बातचीत कर रही थी वो चोर सुन रहे थे। ये चीज Tenali ने देख ली थी, इसीलिए मैंने तुम्हें बताया कि जो वो वैल्यूबल आइटम्स थी मैंने कुएं में रख दी। <laughs> तो फ्रेंड्स क्या आपको समझ में आया कि Tenali रामन ने क्या प्लान बनाया था? जब Tenali रामन ने देखा कि चोर उनकी और उनकी वाइफ की बातें सुन रहे हैं तो उन्होंने एक ये प्लान जल्दी से बना लिया और ऐसे ही बोल दिया कि मैंने जो वो बॉक्स है उसमें वैल्यूबल आइटम्स डाल के उस बॉक्स को कुएं में डाल दिया है, जबकि उन्होंने ऐसा कुछ भी नहीं करा था। तो उससे क्या हुआ कि वो चोर उस बात को सच मान बैठे और जाकर वो पूरी रात उस कुएं का उन्होंने पानी खाली कर दिया। और जब उनको, उनको सबक मिल गया तो Tenali रामन ने उनको सोल्जर्स को बुला के उन्हें पकड़वा दिया। But how are these soldiers here? तो Tenali की, Tenali रामन की वाइफ पूछती है, बट ये सोल्जर्स कैसे आए इधर? वो कहते हैं, I had sent a message to the palace in the night itself and call the soldiers. तो Tenali रामन ने रात में ही जो पैलेस में, महल में मैसेज पहुंचवा दिया था और सोल्जर्स को बुलवा लिया। Now look, the thieves have got caught and our garden has also been watered. और देखो इस तरह से वो चोर भी पकड़े गए और हमारा जो गार्डन बगीचा था उसे भी पानी मिल गया। तो देखा फ्रेंड्स कैसे Tenali रामन ने एक ही रात में उन चोरों को पकड़वा दिया जो राजा जिन चोरों को लेकर इतने परेशान थे। च-, राजा के जो सोल्जर्स वगैरह थे वो उन थीव्स को पकड़ ही नहीं पा रहे थे, बट Tenali रामन ने अपने प्लान, अपनी बुद्धिमत्ता यूज करते हुए एक ऐसा प्लान बनाया जिनसे कि वो चोर उनके जाल में फंस गए और वो पकड़े गए। वाह फ्रेंड्स, मुझे तो इस स्टोरी को, इस कॉन्वर्सेशन को पढ़कर बहुत ही मजा आया। I am sure आपको भी ये वीडियो अच्छी लगी होगी, तो इसे लाइक करना ना भूलें। Thanks for watching, see in the next video, bye bye.